नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट इन Haryana, आईएमडी ने जारी किया अलर्ट। Haryana में अगले चार दिन भारी बारिश के आसार। मौसम विभाग ने 27 जुलाई से 30 जुलाई तक Haryana के कुछ हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। इस दौरान पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, सोनीपत और पानीपत में भारी बारिश हो सकती है। पिछले एक सप्ताह से Haryana, एनसीआर, दिल्ली में लगातार कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश की गतिविधियां देखने को मिल रही है। इस दौरान राजस्थान, पंजाब, Haryana, एनसीआर, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, झारखंड में जबरदस्त मानसून बारिश की गतिविधियों को दर्ज किया जाएगा। जुलाई महीने के अंत और अगस्त महीने के प्रथम सप्ताहांत तक संपूर्ण मैदानी राज्य में झमाझम बारिश देखने को मिलेगी। Haryana, एनसीआर, दिल्ली में मध्यम से तेज वर्षा से लेकर कुछ एक स्थानों पर मूसलाधार बारिश की संभावना है, तो कई क्षेत्रों में भारी बारिश होगी, तो वहीं कुछ क्षेत्रों में मध्यम श्रेणी की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। Haryana एसएससी में रेडियोग्राफर भर्ती का रिजल्ट रिवाइज होगा, जानिए इसके पीछे क्या है रीजन। Haryana कर्मचारी चयन आयोग के सामने नित्य नए दिन नई चुनौतियां पैदा हो रही हैं। पूर्व में आयोग द्वारा कई परिणाम बदले गए हैं, वहीं अब रेडियोग्राफर के पदों का परिणाम भी बदलने की तैयारी है। Haryana कर्मचारी चयन आयोग की ओर से रेडियोग्राफर के पदों को लेकर अंतिम परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया गया था, लेकिन इसमें बदलाव होगा। आयोग ने विज्ञापन के वक्त पर इन पदों पर शैक्षणिक योग्यता जो बताई थी उसे चयन प्रक्रिया के बीच में ही बदलने के कारण समस्या खड़ी हो गई। इस कारण से कई उम्मीदवारों का चयन नहीं हो पाया। अभ्यर्थियों ने पहले Haryana एसएससी में जाकर गुहार लगाई, लेकिन सुनवाई नहीं होने की सूरत में उन्होंने हाईकोर्ट की शरण ली, जिसके बाद में आयोग ने दोबारा से दस्तावेजों की जांच की पड़ताल की दोबारा जांच के दौरान 410 उम्मीदवारों को योग्य पाया गया, अर्थात संख्या बढ़ गई। इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी का परीक्षा परिणाम संदेह के घेरे में, अंग्रेजी में फेल सभी छात्रों को दिए 19 से 22 अंक। आईजीयू एक बार फिर से चर्चा में आ गई है। आईजीयू की ओर से जारी किए गए तीसरे और पांचवें सेमेस्टर के परीक्षा परिणाम में रेवाड़ी व महेंद्रगढ़ कॉलेज के अधिकतर विद्यार्थियों को अंग्रेजी विषय में रीअपियर आई है। रीअपियर आने वाले सभी विद्यार्थियों को लगभग एक समान अंक दिए गए हैं। विद्यार्थियों का कहना है कि परीक्षा में विद्यार्थी फेल तो हो सकते हैं, लेकिन फेल हुए विद्यार्थियों को एक समान अंक पाना यह आश्चर्य की बात है। विश्वविद्यालय प्रशासन ने बिना पेपर चेक किए ही अंग्रेजी विषय का परीक्षा परिणाम जारी किया है। विश्वविद्यालय प्रशासन को सभी विद्यार्थियों को ग्रेस मार्क्स देकर पास करना चाहिए। बागवानी योजना को लाभ लेने के लिए मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर पंजीकरण अनिवार्य है। एक किसान अधिकतम 10 एकड़ तक प्राप्त कर सकता है अनुदान। Haryana सरकार द्वारा परंपरागत खेती में बढ़े हुए जोखिम और लागत को देखते हुए अब नए बाग लगाने पर किसानों को प्रति हेक्टेयर 50 प्रतिशत तक अनुदान दिया जा रहा है। विशेष रूप से जिले में धान के स्थान पर फलों के क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने बाग लगाने के लिए एक विशेष अनुदान योजना शुरू की है। सामान्य दूरी वाले बागों के लिए जिसमें बेर, चीकू, लीची, आंवला, आड़ू एवं नाशपाती आदि फलों के लिए प्रति एकड़ लगभग पिचानवे पौधे प्रति एकड़ लगाने के लिए पैंसठ हजार रूपए प्रति एकड़ के हिसाब से पचास फीसदी यानी बत्तीस हजार पाँच सौ रुपए का अनुदान प्रदान किया जाएगा। इसी प्रकार सक्षम बागों के लिए जिसमें आम, अमरूद, नींबू वर्गीय, अनार, आड़ू, अलूचा, नाशपाती, अंगूर, पपीता एवं ड्रैगन फ्रूट आदि फलों के लिए प्रति एकड़ एक सौ ग्यारह पौधे लगाने के लिए एक लाख रुपए प्रति एकड़ के हिसाब से पचास हजार रुपए का अनुदान प्रदान किया जाएगा।
आवेदन हेतु heart note dot G O V dot in पर पंजीकरण करवाया जा सकता है। अनुदान पहले आओ, पहले पाओ के आधार पर प्रदान किया जाएगा। इस योजना का लाभ लेने के लिए मेरी फ़सल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर पंजीकरण होना भी अनिवार्य है। इस विषय में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए अपने संबंधित जिला उद्यान अधिकारी कार्यालय में संपर्क किया जा सकता है। बीस हज़ार युवाओं को मिलेगा रोज़गार। टेक्सटाइल उद्योग को बढ़ावा देने के लिए Haryana आत्मनिर्भर कपड़ा नीति 2022 लागू होगी। Haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा है कि राज्य सरकार प्रदेश में एमएसएमई के माध्यम से टेक्सटाइल उद्योग को भी बढ़ावा देगी ताकि अधिक से अधिक युवाओं को रोज़गार मिल सके। उन्होंने कहा कि इसके लिए प्रदेश में जल्द ही Haryana आत्मनिर्भर कपड़ा नीति दो हज़ार बाईस लागू की जाएगी। दुष्यंत चौटाला ने नई दिल्ली में Haryana भवन में Haryana की प्रस्तावित Haryana आत्मनिर्भर वस्त्र नीति दो हज़ार बाईस के प्रारूप को लेकर मंत्रिमंडलीय उप समिति की बैठक की अध्यक्षता की। बैठक में Haryana के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री जयप्रकाश दलाल और श्रम एवं रोज़गार मंत्री अनूप धानक भी उपस्थित रहे। Haryana दिल्ली के बीच बनेगा टोल फ्री हाईवे, इन जिलों के लोगों को होगा फ़ायदा। Haryana में सड़क कनेक्टिविटी को बेहतर करने के लिए मनोहर सरकार कई हाईवे, नेशनल हाईवे और सड़कों का निर्माण कर रही है। प्रदेश को जल्द ही एक और हाईवे की सौगात मिलने जा रही है। यह हाईवे पानीपत ज़िले से राजधानी दिल्ली को जोड़ने का काम करेगा। खास बात यह है कि इस हाईवे से गुजरने वाले सभी वाहनों को टोल टैक्स नहीं देना होगा। प्राप्त जानकारी के मुताबिक पानीपत ज़िले से राजधानी दिल्ली के बॉर्डर तक लगभग सैंतालीस किलोमीटर लंबे हाईवे का निर्माण किया जा रहा है। यह एक टोल फ्री हाईवे होगा। अब होमगार्ड विभाग भी डिजिटल, होमगार्डों की भर्ती और तैनाती पोर्टल से होगी, बायोमेट्रिक हाजिरी लगेगी। आखिरकार लंबे इंतज़ार के बाद में Haryana होमगार्ड की ड्यूटी लगाने से लेकर बाकी सारा काम कंप्यूटर करेगा। इसके लिए प्रदेश के गृह मंत्री अनिल विज ने पोर्टल लॉन्च कर दिया है। गृह मंत्री विज ने अभी इसमें कई सुधार करने के लिए कई बिंदुओं पर काम करने के लिए आला अफसरों को निर्देश जारी किया है। बहरहाल लंबे इंतज़ार के बाद इसकी लॉन्चिंग हो जाने के साथ ही अफसरों ने भी राहत की सांस ली है। मैनुअल कोई कामकाज नहीं होगा, बल्कि बायोमेट्रिक से हाजिरी एवं मानदेय भी उसी से बनेगा। राहुल गांधी समेत कांग्रेसी नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में Haryana कांग्रेस ने किया प्रदर्शन। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी समेत तमाम कांग्रेस नेताओं की दिल्ली में गिरफ्तारी और सरकार की तानाशाही के विरुद्ध Haryana प्रदेश कांग्रेस कमेटी की तरफ़ से केंद्र सरकार पुतला दहन किया। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान ने मोदी सरकार पर लोकतंत्र की हत्या करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस नेता लोकतांत्रिक तरीके से अपनी मांगों को लेकर राष्ट्रपति से मिलना चाहते थे, लेकिन सरकार के आदेश पर पुलिस ने जिस तरह उनके साथ दुर्व्यवहार और उनकी गिरफ्तारी की है, यह एक बेहद निंदनीय है। जल संसाधन के क्षेत्र में Haryana और इजराइल मिलकर करेंगे काम, सीएम खट्टर ने दिए टास्क फोर्स बनाने के आदेश। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि जल संसाधन के क्षेत्र में Haryana और इजराइल मिलकर काम करेंगे और आगे बढ़ेंगे। Haryana में घटते जलस्तर और इजराइल में कम पानी की समस्या है, ऐसे में दोनों मिलकर तकनीक व अन्य विषयों पर काम कर सकते हैं। इससे Haryana व इजराइल में पानी से जुड़ी समस्याओं का समाधान निकाला जा सकता है। मुख्यमंत्री मंगलवार को चंडीगढ़ स्थित अपने निवास स्थान पर जल संसाधन को लेकर इजराइल के एक प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात करते हुए बोल रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि Haryana में जलस्तर तेज़ी से गिर रहा है, ऐसे में प्रदेश सरकार पानी बचाने के लिए लगातार कार्य कर रही है।
Haryana जेल विभाग द्वारा कई पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियाँ अस्थायी आधार पर की जाएंगी। जो भी इन पदों पर आवेदन भेजने के इच्छुक हैं वे बताए गए शेड्यूल के अनुसार इंटरव्यू के लिए पहुंच जाएं। इंटरव्यू की तिथि 8 अगस्त 2022 सुबह 11 बजे है। इंटरव्यू के स्थान की बात करें तो बेस नंबर जीरो तीन जीरो छह सेक्टर चौदह पंचकुला होगा। चयनित उम्मीदवारों को अंबाला सेंट्रल जेल दो, हिसार डिस्ट्रिक्ट जेल, यमुनानगर, करनाल, कुरुक्षेत्र, कैथल, पानीपत, झज्जर, सोनीपत, फरीदाबाद, गुरुग्राम, सिरसा, जींद, भिवानी व नारनौल में कार्य करना होगा। प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के लिए उम्मीदवार स्नातक पास होना चाहिए तथा उसके पास कंप्यूटर पर कार्य करने का तीन साल का अनुभव भी होना चाहिए। अकाउंटेंट सह क्लर्क की बात करें तो इन पदों पर आवेदन भेजने वाले उम्मीदवार अकाउंटेंट और कंप्यूटर शिक्षा सहित स्नातक पास होने चाहिए। नर्स के लिए आवेदक एएनएम पास होने चाहिए तथा आठवीं पास होने चाहिए। वह उम्मीदवारों को अनुभव भी होना चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। न्यूनतम आयु की बात करें तो अठारह साल और अधिकतम आयु के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। इन पदों के लिए आपको आवेदन भेजने की भी आवश्यकता नहीं है, आपको सीधा इंटरव्यू के लिए जाना होगा। खुशखबरी, Haryana रोडवेज के बेड़े में शामिल होंगी 2400 नई बसें, लोगों का सफर होगा आसान। Haryana रोडवेज के बेड़े में बहुत जल्द 2400 बसें शामिल होने जा रही है। Haryana परिवहन विभाग ने बॉडी समेत बसें खरीदने की प्रक्रिया आरंभ कर दी है। यानी यूं कहें कि सालों बाद रोडवेज के बेड़े में बसों की बढ़ोतरी होने जा रही है। अभी तक विभाग चेसिस खरीदता था और उन पर अपनी गुरुग्राम स्थित वर्कशॉप में बॉडी बनाता था, लेकिन अब इस वर्कशॉप में इतनी क्षमता नहीं बची है कि यहाँ पर इतनी बड़ी संख्या में बॉडी बनाई जा सके। सूबे के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने बजट पेश करने से पहले सीएम मनोहर लाल खट्टर से बजट सुझाव के लिए आयोजित मंत्रियों की बैठक में 2000 बसें बेड़े में शामिल करने का आग्रह किया था। सीएम ने बजट भाषण में उनके आग्रह को स्वीकार करते हुए नई बसें खरीदने की घोषणा कर दी थी। सीएम और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर की इस सोच को आगे बढ़ाते हुए परिवहन विभाग ने टेंडर प्रक्रिया आरंभ कर दी है। बिना नीट करें बारहवीं के पास कर सकते हैं ये मेडिकल कोर्स, मिल सकती है लाखों रुपए की सैलरी। आप बिना नीट एग्जाम क्वालिफाई किए बिना आप मेडिकल फील्ड में अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। इसके लिए केवल फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी या मैथ्स विषयों के साथ इंटरमीडिएट यानी बारहवीं पास होना आवश्यक है। बात करें पहले कोर्स की तो यानी बीएससी नर्सिंग की, तो यह चार साल का ग्रेजुएशन लेवल का कोर्स है। इसके बाद आप staff nurse, registered nurse, nurse teacher, medical coder जैसी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के बाद आप सालाना तीन लाख रुपए से लेकर आठ लाख रुपए तक का पैकेज उठा सकते हैं। वहीं बात करें बीएससी न्यूट्रिशन और डाइटिशियन की, तो यह कोर्स तीन से लेकर चार साल का होता है, जिसे करने के बाद आप न्यूट्रिस्ट, फूड टेक्नोलॉजिस्ट और रिसर्च पदों पर नौकरी कर सकते हैं। इन पदों पर आप लगभग सालाना पांच लाख रुपए तक का पैकेज उठा सकते हैं। वहीं बात करें बीएससी बायोटेक्नोलॉजी की, तो यह तीन से चार साल का कोर्स होता है, जिसे पूरा करने के बाद आप बायोटेक्नोलॉजिस्ट पद पर नौकरी कर सालाना पांच से नौ लाख रुपए तक का पैकेज पा सकते हैं। वहीं बात करें बीएससी एग्रीकल्चर साइंस की, तो यह चार साल का अंडर ग्रेजुएट बैचलर कोर्स होता है। यह कोर्स करने के बाद आप एग्रोनॉमिस्ट, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट और एग्री बिजनेस जैसे पदों पर काम कर सकते हैं, जिसमें आप सालाना पांच लाख रुपए से लेकर नौ लाख रुपए तक का पैकेज पा सकते हैं।
आधार कार्ड से लिंक हो गए मतदाताओं के नाम, इलेक्शन कमीशन ने शुरू की तैयारियां। वोटर लिस्ट को आधार कार्ड से लिंक करने की योजना को अमली जामा पहनाने की तैयारियां तेज हो गई हैं। निर्वाचन आयोग ने इन तैयारियों को लेकर बताया कि 1 अगस्त से 31 दिसंबर तक अभियान चलाया जाएगा, जिसमें निर्वाचन नामावली में शामिल हर वोटर कार्ड से आधार नंबर लिंक किया जाएगा। निर्वाचन आयोग ने बताया कि अप्रैल 2023 तक इस प्रक्रिया को पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। सभी मतदाताओं तक पहुंचकर उसका आधार कार्ड नंबर लिया जाएगा। एक बार मतदाताओं के नाम आधार नंबर से जुड़ जाने के बाद मतदाता सूची में कोई डुप्लीकेट नाम नहीं बचेगा। इससे वोटिंग के दौरान होने वाली गड़बड़ी पर भी अंकुश लगाया जा सकेगा। Haryana एस्टेट अभ्यर्थियों को दिया बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन का मौका, इस दिन होगा वेरिफिकेशन। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने Haryana अध्यापक पात्रता यानी एस्टेट परीक्षा 2021 के अभ्यर्थियों को आईआरआईएस बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूर्ण करने का एक और मौका दिया है। पहले अनुपस्थित रहे अभ्यर्थी अब तीन व चार अगस्त को सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक अध्यापक भवन Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी में उपस्थित होकर अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूर्ण कर सकते हैं। किसान भाई ध्यान दें, सम्मान निधि पाना चाहते हैं तो 31 जुलाई से पहले करवा लें केवाईसी। 31 जुलाई तक लाभार्थी किसानों ने अपने बैंक खाते में ई केवाईसी अपडेट नहीं करवाई है तो पीएम किसान सम्मान निधि की बारहवीं किस्त के साथ साथ आगामी किस्त भी बंद हो जाएगी। सरकार से मिलने वाली छह हजार रुपए नहीं मिलेंगे। उल्लेखनीय है कि आजादी से अंत्योदय तक अभियान के तहत मिलने वाली पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ उन्हें नहीं मिलेगा जिन किसानों ने अपने बैंक खाते में ई केवाईसी अपडेट नहीं करवाया है। ई केवाईसी अपडेट करने के लिए कृषि विभाग ने कई बार तिथि बढ़ाई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।